इस वीडियो में नीट 23 की एक्सपेक्टेड कटोव के बारे में बात करेंगे कि नीट 23 के लिए कितनी मार्ग्स पर गौर्मेंट कोलीज में एडमिसन मिल जाएगा हमारे जो प्राणे वीवर्स हैं उनको इस बात का मौलूम है कि हम जो भी कटोव प्रेडिक्ट करते हैं वो बिल्कुल एकुरेट रहती है क्योंकि हम डाटा एनलाइसिस करके ही कटोव प्रेडिक्ट करते हैं व्यूज के लिए वीडियो बनाना हमारा कोई मतस्त नहीं है तो आईए बात करते हैं NEET 23 की एक्सपेक्टेड कटोफ के बारे में, तो कटोफ के लिए factors तो काफी होते हैं, मगर mainly ये तीन factors कटोफ पर effective डालते हैं, सबसे पहले difficulty level of cushion paper, number of candidate appeared in the exam, और तीसरा जो factor है वो है total seats, अब इसमें जो सबसे बड़ा factor है, वो है difficulty level of cushion paper, ये सबसे बड़ा factor यहां काम करता है, एक बार हम इस data पर नज़र डाल लेते हैं, तो देखते हैं कि 2020 में जो cut-off रही थी, general category की 611 cut-off रही थी, उस समय जो total candidate appeared हुए थे, वो 13,67,000 candidate appeared हुए थे इसमें, वो total seats थी 7,899, जो paper का difficulty level था, वो easy था 2020 में, उसके बाद ऐसा easy paper आया नहीं है, 21 की बात करें, तो 595 cut-off रही थी general category की, total candidate appear हुए थे 15,45,000, यानि 1,78,000 candidate ज्यादा थे 21 में, 20 की बजाए, अब इसमें जो seat थी, मैं यहाँ पर ओल इंडिया कोटा की बात कर रहा हूँ, जो यहाँ seat थी, वो 8,705 seats थी, यानि की 20 और 21 में जो seat increase हुई थी, वो 8,006 seat, 21 में ज्यादा increase हुई थी, यहाँ पर जो paper का level था, वो moderate था, अब बात करें 22 की, तो UR category की cut-off 596 रही थी, टोटल कंडिडेट अपेर हुए थे 70,65,000, अब इसमें जो टोटल कंडिडेट इंक्रीज हुए थे, 2,20,000 कंडिडेट इंक्रीज हुए थे, seats की अगर बात करें तो 9,660 seats थी ओल इंडिया कोटा के लिए, यानि की 955 seat increase हुई थी यहाँ, paper का जो difficulty level था, moderate था, लेकिन यहाँ पर AR-based क्यूशन आये थे, paper लेंदी था, लेकिन यहाँ पर candidate को जो फाइदा हुआ था, वो यह हुआ था कि student को 22 में 20 minutes ज्यादा दिये गए थे, इसकी वज़े से यह paper 21 की तरह ही same सा हो गया था, यहाँ कि paper थोड़ा लेंदी था, AR-based क्यूशन थे, लेकिन 20 minutes ज्यादा मिलने के कारण students के marks इसमें भी काफी आये थे, rank इसमें भी student को काफी अच्छी rank मिली थी 22 में, इसलिए 21 और 22 का हम ज्यादा इसमें अंतर नहीं मान सकते, difficulty level same सा ही था, तो अगर इसमें हम cutoff की बात करें, cutoff देखें, तो इसमें 21 और 22 में same सी cutoff है, एक ही cutoff है, तो इससे हमें यह पता लगता है कि जो cutoff depend कर रही है, इन तीन शाल के अंदर, वो क्यूशन पेपर के difficulty level पर ही cutoff depend कर रही है इसमें, अभी 23 में भी जो cutoff रहने वाली है, उसके अंदर candidate जो appear होंगे, इसमें 20 लाग के nearby candidate अपेर होने की possibility है, 21 लाग से ज़्यादा candidate registered होए हैं, लेकिन हम मान रहे हैं कि इसमें 19 लाग 50,000 के nearby इसमें अपेर होंगे, तो जो increase होंगे, वो तो सेम previous year की तरह होंगे, तो यहाँ काम नहीं करेंगे, जो main factor काम करेगा, factor तो मैंने बताया और भी काफी सारे होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो main factor है, वो difficulty level of cushion paper ही यहाँ 23 की cutoff के लिए काम करेगा, इस से हमें यह मालुम चल गया है कि 23 की cutoff, इसके cushion paper पर ही depend करेगी, 23 का cushion paper कैसा आता है, वहाँ यह cutoff depend करेगी उसी cushion paper के लिए क्योंकि, क्योंकि जिस ratio से candidate increase हो रहे हैं, उसी ratio से seat भी increase हो रही है, 21, 22 की तरह 23 में भी seat increase होंगी, और इसमें भी जो seat इंक्रीज हो रही हैं, वो काफी सारे states में seat increase हो रही है, इसलिए यहाँ पर जो factor काम करेगा, वो है difficulty level of cushion paper, अभी need 23 का cushion paper कैसा रहेगा, यह कैपाना मुस्किल है, मुस्किल ही नहीं यहाँ नामुमकीन भी है, इसलिए हम यहाँ पर इसकी accurate cutoff तो नहीं बता सकते, बट अगर paper 21 और 22 की तरह ही रहा, तो यह cutoff UR के लिए 600, EWS के लिए 600, OBC के लिए 600, इनमें 1-2 marks का अंतर रहेगा, SC के लिए 470 और ST के लिए 450 cutoff रह सकती है यहाँ पर, इतनी cutoff जा सकती है, मैं फिर बता रहा हूँ कि अगर यह paper 21 और 22 की तरह रहा, तो यहाँ पर बाकी factors काम करते हुए, यह cutoff बाकी year से 5 marks increase होगी, 21-22 से 5 marks increase होने की possibility है, क्योंकि यहाँ बाकी factors भी काम करेंगे, तो आपको target तो काभी लेके चलना है, अगर इसमें देखो जो cutoff होती है, वो last mark होती है, मतलब कि इस marks down वाले candidate को seat मिलने की possibility नहीं होती है, अगर आपको जो target लेकर चलना है, वो high target लेकर चलना है, जिससे आपको अच्छी college मिल सके, अभी आपके पास में 10-12 days का समय बचा है, इसमें आपको revision करना है, और question paper की practice भी करनी है, आप अवस्य ही select होंगे, तो आपको अच्छा target लेकर चलना है, और इन दिनों, मैं ये तो नहीं कह सकता है, कि इन दिनों अभी आप सुरू से फटके, selection ले सकते हैं, लेकिन अभी आपके पास ये revision का समय बचाना है,